Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं WAR ZONE से, नेचुरल गैस की बात करने वाले हैं, बात करने वाले हैं यूक्रेन की, बात करने वाले हैं रशिया की, बात करने वाले हैं एक अंडर वैल्यूड स्टॉक की जो कि काम करता है नेचुरल गैस की पाइपलाइन का, नेचुरल गैस से रिलेटेड और BONUS SHARES देने में जबरदस्त बादशाह। अब आपको अगर ऐसा कौन सा स्टॉक है, कहां आप यूक्रेन पहुंच गए, कहां आप रशिया पहुंच गए, लेकिन इस इंटरलिंकिंग को जब आप समझ जाओगे तो इस स्टॉक को भी बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कर पाओगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। आज की डेट में आप देख रहे हो यूक्रेन में जबरदस्त जंग छिड़ी पड़ी है। कीव की बात करो या खारकीव की बात करो, या फिर आप बात करो यहाँ पे जो इनकी आ, मैं कहूँगा साउथ साइड में क्रीमिया के अगल बगल की सिटीज हैं, चाहे ओडेसा की बात करो इधर, आप कहोगे यार ये यूक्रेन ये रशिया और अमेरिका के लिए क्यों बहुत इंपॉर्टेंट बन चुका है। अगर मैं बात करूं रशिया के इंटरेस्ट पर्सपेक्टिव से तो देखिए एक जो सिक्योरिटी कंसर्न है वो अलग है, लेकिन सिक्योरिटी कंसर्न्स के अलावा जब आप देखोगे बिजनेस ऑब्जेक्टिव तो बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि यूक्रेन रशिया के लिए बहुत बहुत बड़ा मैं कहूंगा एक काइंड ऑफ फायदे का सौदा है। अगर यूक्रेन रशिया के कंट्रोल में रहता है, चाहे गवर्नमेंट की तरफ से, रशिया के अगर हाथ से निकल जाता है तो कल को रशिया को बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। क्यों? आज की डेट में आपको लग रहा होगा सैंक्शन पे सैंक्शन रशिया के ऊपर लग रहे हैं, लेकिन ये पूरा का पूरा यूरोप जो है वो रशिया से चालीस प्रतिशत की जो रशिया का मैं कहूंगा यहाँ पे डिपेंडेंसी, चाहे नेचुरल गैस की हो, पेट्रोलियम की हो, क्रूड ऑयल की हो, सब इसी के ऊपर डिपेंड है सब कुछ। क्यों? क्योंकि यहां से सारा कुछ बिल्कुल पाइपलाइन के थ्रू आता है और सब स्मूथली आता है। अब मैं अगर पाइपलाइन के थ्रू आपको लेके चलूं, नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल की हम बात कर रहे हैं, तो यूक्रेन आ जाता है बीच में, सारा पाइपलाइन यहीं से होके निकलता है। और उसके अलावा ब्लैक सी में बहुत सारे रिजर्व्स के ऊपर भी बात हो रही है, जिसके ऊपर रशिया का अगला फोकस आपको देखने को मिल रहा है। मैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट बात एग्जिस्टिंग चीज की बात कर रहा हूं उसको तसल्ली से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। एक पाइपलाइन का मैप यहाँ पे मैं निकाल के लेके आया हूं आपके लिए। ये पाइपलाइन, ये सब, ये रशियन बॉर्डर है, देखिए बहुत बड़ा बॉर्डर यूक्रेन के साथ रशिया शेयर करता है। ये देखिए ये सारी पाइपलाइन अगर आप देखोगे तो जो मेजर यूरोप की पाइपलाइन है, चाहे पोलैंड की बात करो, चाहे स्लोवाकिया के थ्रू, चाहे हंगरी के थ्रू, ये कहाँ जाती हैं? ये सब जर्मनी, इस साइड फ्रांस, इस साइड सारा सारा यहीं से ही जाता है। और सारी पाइपलाइन अगर मेजरली देखो तो ये कीव के थ्रू आप देख रहे हो इस साइड में, ये देखिए ये दोनों पाइपलाइन इधर, ये सारा यूरोप के लिए चला गया। इवन साउदर्न साइड में रोमानिया, मोल्डोवा के साइड में अगर आप देखोगे तो ये भी पाइपलाइन पूरे यूरोप की साइड देखने को मिल रही है। आज की डेट में जिस तरीके से वॉर को काफी मैं कहूंगा फोकस जो है वॉर के ऊपर रखा गया है, चाहे आप न्यूज चैनल की बात करो एंड ऑल करो, तो आपको यूक्रेन की सिटीज के नाम भी पता लग गए होंगे। यहां तक कि आपको छोटी-छोटी सिटी जो यूक्रेन में है खार्किव तो बहुत बड़ी सिटी है, आपको सुमी का भी नाम पता लग गया होगा। ये देखिए, ये पाइपलाइन का मेजर देखिए, सुमी से ही ये पाइपलाइन होके आती है। इवन आपने अभी आपने देखा होगा जैपोरिजिया का नाम सुना होगा, न्यूक्लियर पावर प्लांट ये यहीं पे है। अब तो आपने खेरसोन का भी नाम सुन लिया होगा, अब तो आपने ओडेसा का भी नाम सुन लिया होगा, ये पोर्ट सिटी है ओडेसा। ये सारा देखिए, इसीलिए देखिए जब कहीं पे कुछ होता है अगर आप उस चीज़ को फॉलो करो तो बहुत नाम आपको देखने को मिल रहे होंगे और आप सुन रहे होंगे, आपको गया। और आजकल की डेट में जब शरणार्थियों की बात की जाती है तो बहुत इंपॉर्टेंट पोलैंड, पोलैंड के बगल में लवीव, इसका नाम भी आजकल आपने बहुत सुना होगा। तो इस तरीके से देखिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे, उस पर्टिकुलर मैं कहूँगा जब भी अभी लेटेस्ट वॉर चल रहा है तो यूक्रेन के अलग अलग सिटीज सबके दिमाग में यहाँ पे याद हो चुके हैं, जहाँ जहाँ लड़ाइयाँ चल रही है, जहाँ जहाँ पे भारतीय स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखिए, बट इसका इंपॉर्टेंस आप समझ रहे हो इस पर्सपेक्टिव से, इसीलिए मैंने आपको ये पाइपलाइन का मैप दिखाया। और इसको दिखाने का कारण यही है कि यूरोप में जो सप्लाई होती है वो रशिया से होती है, और आपको ऐसा लग रहा होगा रशिया के ऊपर सैंक्शन लग जाए तो किसका फायदा होगा, जरा सोचिए। अगर यूरोप कह दे कि मैं रशिया से सामान नहीं खरीद सकता या फिर गैस पेट्रोलियम जो भी है नहीं मुझे खरीदना, तो किसके ऊपर नुकसान ज्यादा होगा, किसको फायदा होगा, जरा सोचिए। इसका एक ही फायदा जिसको होने वाला है वो है अमेरिका। रशिया को नुकसान होगा डेफिनेटली, यूरोपियन कंट्रीज को नुकसान होगा डेफिनेटली, बिल्कुल। अभी तो बिल्कुल पाइपलाइन सेटअप है उनकी, सब कुछ सही चल रहा है, स्मूथली चल रहा है, सब कुछ वहां से आ रहा है। आप जो है उस साइड से सप्लाई बढ़ाई, इधर बिल्कुल सारा पहुंच जाता है। तो आप सोचिए इससे सबसे बड़ा फायदा, क्योंकि यूएस के अपने गैस के रिजर्व्स है, यूएस के अपने मैं कहूंगा गैस के रिजर्व्स के साथ साथ पेट्रोलियम रिजर्व्स है, क्रूड ऑयल के बहुत सारे बड़े बड़े रिजर्व्स यूएस के पास है। यूएस सब कुछ समेट के बैठा हुआ है। ये इराक पे युद्ध, ये खाड़ी देशों पे युद्ध ऐसे ही नहीं होता है, जरा समझिए। इसके पीछे तेल है, इसके पीछे गैस है, तो समझ रहे होंगे जरूर। और ये यूक्रेन क्यों लाइमलाइट पे है, लेकिन आज जिस स्टॉक की हम बात करने वाले हैं उसको आप समझने की कोशिश कीजिए। ये स्टॉक अगर आप देखोगे तसल्ली से और समझने की कोशिश करोगे तो ये है बोनस। बोनस देखिए 2019 में वन इस टू वन का, 2018 में वन इस टू थ्री का, 2017 में वन इस टू थ्री का, क्या फिर से बोनस शेयर आएगा? और ये स्टॉक नजरों में क्यों आया, कौन सा ये स्टॉक है? जब हम गैस की बात कर रहे हैं तो समझ जाइए ये गैस का ही स्टॉक है। जरा प्रॉफिटेबिलिटी को आपको यकीन नहीं होगा, पिछले 12 महीनों के प्रॉफिटेबिलिटी को अगर मैं देखूं तो 11,000 करोड़ का प्रॉफिट है ये। 6,000 करोड़ पिछले साल, 9,000 करोड़ उससे पिछले साल। आप कहोगे भैया ये कंपनी है 11,000 करोड़ का प्रॉफिट दिखा रही है और 150 रुपए का स्टॉक आप कह रहे हो, कौन सा है ये स्टॉक? ये स्टॉक कोई और नहीं, इसका नाम है GAIL India limited. Natural gas के प्राइसेस आपने देखे होंगे, आपने देखा होगा क्रूड ऑयल का प्राइसेस आसमान पे पहुंच रहा है, लेकिन जरा देखिए 69,000 करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ मात्र 6 के पी पे ट्रेड करने वाला यह स्टॉक कौन सा है?
गेल इंडिया लिमिटेड प्राइस मात्र 155, आपको यार वाह बहुत ही बढ़िया प्राइस। मैंने आपको प्रॉफिटेबिलिटी दिखाई, डिविडेंड भी कंपनी बार बार देती है, सरकारी कंपनी है। अगर मैं हिस्सेदारी की यहाँ पे बात करता हूं तो आप खुद सोचिए कि हिस्सा हिस्सेदारी किसकी है, सरकार की, इक्यावन दशमलव आठ प्रतिशत की। आने वाले टाइम पर अगर सरकार कुछ हिस्सेदारी और यहाँ पे निकाले, प्राइवेटाइजेशन की बात जो होती है, तो देखिए प्रॉफिटेबल कंपनी है तो भाई बहुत सारे लोग खरीदने को तैयार बैठे होंगे। लेकिन एक चीज आप देखिए, सितंबर 2021 से दिसंबर 2021 में आप देखोगे यहाँ पे एफआईआई ने माल खरीदा, लेकिन डोमेस्टिक डीआईआई ने माल बेचा, लेकिन एफआईआई ने उसको खरीद लिया। जरा सोचिए, पब्लिक ने भी जरूर हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ाई है। लेकिन अब मैं आपको लेके चलूंगा गेल इंडिया के चार्ट के ऊपर, क्योंकि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है गेल इंडिया के चार्ट को समझना। और आप खुद समझ जाइए कि क्यों ये स्टॉक हमारे रडार में आया होगा। और ये स्टॉक आज से नहीं बल्कि मैं कहूंगा पिछले 8-10 महीनों से ये करेक्ट हो रहा है, बल्कि एक साल लगा लीजिए। ये देखिए, ये अप्रैल और मार्च का टाइम है, पिछले एक साल से ये करेक्शन, एक बड़ी रैली के बाद की जो करेक्शन है वो चल रही है। तो अगर ये करेक्शन रिजॉल्व होती है तो इस स्टॉक का 155 से लेकर 200 तक जाना कोई, मैं कहूंगा ऐसा नहीं कि कोई चमत्कार आपको लगेगा। ये कंसोलिडेशन चल रही है पिछले एक साल से, और जिस कंसोलिडेशन की हम बात कर रहे हैं उसमें और पिछले हफ्ते में जो नेचुरल गैस में तेजी देखने को मिल रही है, और उसका कारण है उसका कारण है ये यूक्रेन की क्राइसिस। इस यूक्रेन की क्राइसिस के बाद आप देख रहे हो कि वीकली चार्ट्स पे भी मजबूती आपको देखने को मिल रही है। ऑल्दो मंथली चार्ट पे अगर मैं बात करूं तो देखिए एमएसीडी सेंटर लाइन से ऊपर आया और उसके बाद करेक्शन हमें देखने को मिले, जो कि पिछले एक साल, क्योंकि मंथली की करेक्शंस आपको ज्यादा टाइम ले सकती हैं, लेकिन पिछले एक साल में जो हुआ अब वीकली ने वहां पे दिशा बदलनी स्टार्ट कर दी है, तो इसीलिए ये स्टॉक हमारी लाइमलाइट में आया। अब जरा तसल्ली से आप देखिए और समझने की कोशिश कीजिए क्यों ये स्टॉक, क्योंकि इसके पास बहुत पाइपलाइंस है। अभी देखिए ये हाई, ये हाई आपको लग रहा होगा इक्वल हाइज बने, उसके बाद ये एरिया ब्रेक हो गया। इस एरिया के ब्रेक होने के बाद वापसी जो हुई, ये लो पॉइंट, एक हाई पॉइंट, एक हायर लो यहां पे बनता हुआ, ये चीजें रिजॉल्व होती हुई आपको देखने को मिल रही है। तो आने वाला टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। और पिछले हफ्ते की जो बड़ी कैंडल है वो खाली बड़ी कैंडल ही नहीं है, वो बड़े वॉल्यूम की कैंडल है। मतलब नजरें आपको दिख रही है स्मार्ट मनी की, बिल्कुल क्लैरिटी आपको दिख रही है। सबसे अच्छी बात मैं और आपको दिखाऊंगा, अभी हम वीकली चार्ट पे सेंटर लाइन एमएसीडी डाउन है, मतलब अभी हमारे पास थोड़ा सा मोमेंटम की कमी है वीकली चार्ट पे। अगर मैं आरएसआई की बात करूं, अभी हमारे पास मोमेंटम की थोड़ा सा कमी है, क्योंकि ये एरिया हमारे लिए सुपर मोमेंटम एरिया बनता है। तो इसीलिए गेल इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है आने वाले कुछ टाइम पे। और अभी इनिशियली ज्यादा नहीं तो 200 का लेवल, लेकिन 200 के लेवल को भी अगर इसको पार करना है तो क्या दिखाना पड़ेगा, कंसोलिडेशन, छोटी करेक्शन। समझ रहे हो इस पार्ट को? ये ये सारी चीजें ये प्रोसेस के पार्ट होते हैं। क्या होते हैं? प्रोसेस के पार्ट, कंसोलिडेशन, छोटी करेक्शन, ये आपको मतलब किस तरीके की रणनीति आप यहाँ पे बनाना चाहते हो, क्योंकि हमने आप काफी डिटेल में चर्चा करी, हमने यूक्रेन की बात करी, यूक्रेन के गैस पाइपलाइंस की बात करी और साथ में रशिया की बात करी, वॉर की बात करी, किसको फायदा हो सकता है ये रशिया के सैंक्शंस की, उसकी बात करी। लेकिन यहाँ पे देखिए जरा, ये वॉल्यूम को देखिए, ये आपको बहुत कुछ बता रहा है। तो अभी जो हमारा मैं कहूँ यहाँ पे सिचुएशन, आप आरएसआई को देखोगे तो एक लोअर हाई लोअर लो की सीरीज जो चल रही थी, यानी कि आपको प्राइस में जरूर हायर हाई दिख रहा होगा, यहाँ पे इक्वल टॉप, यहाँ पे लोअर लो प्राइस में देखने को मिला होगा, लेकिन अब जो है चीजें बदलती हुई दिख रही है और आरएसआई में एक ट्रेंड रिवर्सल आपको देखने को मिल रहा है। तो आने वाला टाइम बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है गेल इंडिया के लिए। थोड़ा सा मोमेंटम जिसकी कमी है उस मोमेंटम की जरूरत है, जो कि अब मैं और छोटे टाइम फ्रेम पे आपको लेकर जाना चाहूंगा, जो छोटा टाइम फ्रेम है मेरे लिए डेली का। अब देखिए डेली टाइम फ्रेम पे मैं आपको अक्सर कहता हूं कि 200 एसएमए से नीचे हम जो है अवॉइड कर सकते हैं अगर हम बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से चल रहे हैं, यानी कि दो हज़ार दो, नवंबर 2021 में ये 200 से हम नीचे चले गए थे, हम 200 प्राइस हमारा 200 से नीचे चला गया था, तो फिर अब लॉन्ग अपॉर्चुनिटी अभी वेट करना पड़ेगा। लेकिन अब इस टाइम पे पिछले 2-3 दिनों के अंदर जब नेचुरल गैस के प्राइसेस इतने खतरनाक तरीके से बढ़े हैं तो हम 200 एसएमए से ऊपर आ चुके हैं। बस ये कंसोलिडेशन जो चल रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट। अगर एक छोटी करेक्शन भी आ जाए 200 एसएमए अब सपोर्ट का काम करेगा, जो पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था वो सपोर्ट का काम करेगा। तो इसीलिए ये गेल इंडिया का स्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर आप देखो अभी के टाइम पे गेल इंडिया के पास 11,500 किलोमीटर की नेचुरल गैस की पाइपलाइन है। क्या है? 11,500 किलोमीटर की, जिसमें से अगर देखा जाए 2300 जो है किलोमीटर की एलपीजी की पाइपलाइन है, 6 एलपीजी गैस प्रोसेसिंग यूनिट्स है, एक पेट्रोलियम पेट्रोकेमिकल फैसिलिटी है, तो बहुत इंपॉर्टेंट। और साथ के साथ ये ज्वाइंट वेंचर जो है इसका पेट्रोल, पेट्रोनेट एलएनजी के अंदर रत्नागिरी गैस के, गैस एंड पावर लिमिटेड के साथ जो है इस बिजनेस में जो है ज्वाइंट वेंचर्स भी हैं। तो चलिए देखिए, फिलहाल वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, and thank you, thank you for watching the video.